हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। I hope कि आप लोग बढ़िया होंगे। तो आज की video भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो प्लीज़ video को एंड तक ज़रूर देखेगा। आज की video में हम बात करेंगे हमारे जो Frontier Digital Timer है उसका उपयोग हम कैसे कर सकते हैं और कहाँ कहाँ पे इसका उपयोग कर सकते हैं, व इसकी सेटिंग कैसे हम करनी है। तो दोस्तों उसके लिए आपको हमारी जो video है वो पूरी देखनी होगी। चलिए इसकी सेटिंग है जो करते हैं। तो सबसे पहले हमें जो इसका कैप है ये हमें रिमूव करना पड़ेगा। उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों जो इसका जो सबसे पहला जो हमें देखना है वो देख ऑटो ऑन ऑफ, ये तीनों जो है ये इस मैनुअल वाले बटन से होगा। और आप देख सकते हैं जैसे मैं इसको अगर प्रेस करूँगा तो ये अभी ऑटो में हो चुका है और और प्रेस करूँगा तो ये ऑन हो चुका है। तो ये मुझे कैसे पता पड़ रहा है दोस्तों, आप देख सकते हैं ये ऊपर की साइड जो एरो है, जो ये एरो है इस ये जिस जिस जगह पे जाएगा तो वो वैसे हो सकता है। तो अभी ये ऑन पे है, तो अभी मैं इसको ऑटो पे करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये ऑन से जो ये एरो है ऑटो के ऊपर आ, आ चुका है। अभी मैं इसको ऑफ करता हूँ तो ये ऑफ हो चुका है। तो देखिए दोस्तों इसको हम जो मैनुअल तरीके से कर सकते हैं। यदि हम ऑन और ऑफ मैनुअल से करना है तो हम इसको प्रेस करना पड़ेगा बटन को, यदि ऑटो बंद करवाना है चालू करवाना तो इसको हमें ऑटो पे करना पड़ेगा। तो दोस्तों अभी ये ऑटो में आ चुका है। ऑन होगा तो हमें ये जो लाइट है वो एकदम ग्लो करती हुई दिखेगी, जो ये इंडिकेटर है वो। तो और दोस्तों जो ये वाला बटन है ये हमारे जो पूरा टाइमर को रीसेट करने के लिए हमें ये वाला बटन काम में आता है। और I hope कि आपको समझ में आ चुका होगा। और हमें यदि डे, our और मिनट अगर चेंज करना है तो वो हम कैसे करेंगे दोस्तों। देखिए यदि हम ऐसे प्रेस करेंगे तो ये नहीं हो पाएगा, यदि आवर को और मिनट को हम प्रेस करेंगे तो नहीं होगा। तो इसको करने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, हमें जो क्लॉक क्लॉक वाला बटन है इसको प्रेस करके और जो ये डे वाला बटन है इसको हमें प्रेस करना पड़ेगा। तो ये देखिए ये हो गया, ये देखिए Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे। तो ये यहाँ तक हो चुका है। अब इसका हम चाहे तो पूरे सप्ते का भी ले सकते हैं और अलग अलग दिन का भी ले सकते हैं। और जो हमारा सेकंड है वो हावर है। देखिए दोस्तों जैसे ये वाला क्लॉक वाला बटन प्रेस करके मैं जैसे हावर वाले बटन पे जाऊंगा तो आप देख सकते हैं ये जो हमारा हावर है ये भी चेंज हो चुका है। और मिनट वाला करूँ तो मिनट वाला भी हमारा जो है चेंज हो जाएगा। अब दोस्तों हमारा जो टाइमर है वो देखना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टाइमर वाले बटन पे जैसे हम प्रेस करेंगे उसके बाद आप देख सकते हैं ये एक बन के और ऑन हो चुका है। और ये जो है ये डे है इसके, ये देखिए Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. तो ये, ये हम चाहे तो एक दिन का भी कर सकते हैं और एक सप्ते का भी हमें ये टाइम सेट कर सकते हैं। तो अभी वन पे ऑन आ रखा है एक बज के दस मिनट पे। अभी हम इसको ऑफ के लिए करना है तो एक और बार प्रेस करना पड़ेगा। ये देखिए दोस्तों ऑफ हो चुका है हमारा चार बज के चौवन मिनट पे, यानी कि हमारे जो इनके बीच की दूरी है इतने में ये बंद होएगा। अब अब हमें यदि इसमें जो है मिनट और घंटे यानी हावर चेंज करने तो वही क्लॉक वाले बटन को दबा के हमें हावर वाले बटन और मिनट वाले बटन इनको प्रेस करना पड़ेगा, जिससे क्या है कि ये वाला जो हावर और मिनट है ये हमें चेंज हो जाएंगे। तो दोस्तों ये हमें देखिए जैसे ये दो, ये एक, ये ऑन ऑफ, ये दो ऑन, दूसरा ऑफ, ये तीन, ऐसे करके हम आठ बार इसको चौबीस घंटे के अंदर यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए on off on off on off जो हमें है वो सोलह बार देखने को मिलेंगे, यानी सोलह बार ऑन और ऑफ, यानी आठ बार आठ बार हम जो है चौबीस घंटे में से इसका उपयोग कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं ये जैसे इसका टर्मिनल है पीछे, ये देखिए दोस्तों जो एक और दो है ये मेन सप्लाई का टर्मिनल है, ये एन सी एन सी वाला टर्मिनल, ये एन ओ वाला टर्मिनल है, और ये हमें तीनों में देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको ये टाइमर समझ में आ चुका होगा और इसका उपयोग हम बहुत सी चीज़ों में कर सकते हैं, जैसे कि हमारे डीजी ऑन के अंदर, और इसका उपयोग हमारे जैसे मेंस ऑफ हो जाती है या लाइट चली जाती है तो उसमें हमें जो है कि ये बता सकता है, या फिर ऑटो में जो है कि कॉन्टेक्टर होल्ड करा सकता है। उसके अलावा जो स्ट्रीट लाइट होती है हमारे घरों में या फिर इंडस्ट्रियल एरिया के अंदर स्ट्रीट लाइटों में भी ये बहुत ज़्यादा उपयोग में लाया जाता है। हमारे हमारे भी बहुत सारे काम होते हैं, जैसे कि हमारे ये मेंस फेल के लिए काम में आ जाता है, ये साइड ऑन बैटरी के लिए काम में आ जाता है, और ये हमारे डीजी ऑन ऑफ के लिए काम में आ जाता है। तो ये सारे जो है कि हमें इंडिकेटर भी दे सकता है और साथ ही में हमें जो अलार्म वगैरह है उसमें भी काम में आता है। तो और और भी बहुत सारे जो काम है वो हम इससे कर सकते हैं। इससे हमारा टाइम भी बचत होती है और एकदम एक्यूरेट तरीके से जो है ये वर्क करता है, एक भी मिनट आगे पीछे नहीं होता है। इसी वजह से हमारे जो बहुत सारे जो टाइमर है वो हम यूज़ में करते हैं। तो दोस्तों I hope कि ये आपको समझ में आ चुका होगा। तो आज की video अगर आपको अच्छी लगी हो तो video को कीजिए लाइक और चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कीजिए ताकि मेरी हर video का नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।